नमस्ते, मैं Dr. Sneha Baxi CIMS HOSPITAL में सीनियर ऑब्स्टेट्रिशियन एंड गायनेकोलॉजिस्ट हूँ। मैं आज आपको Fibroid Uterus के बारे में जानकारी दूंगी। Fibroid Uterus वो गर्भाशय के स्नायुओं में होने वाली नॉन कैंसरस गांठ है और वो 20% महिलाओं में देखने मिलती है। फाइब्रॉइड के कारण ज़्यादातर केसों में फाइब्रॉइड का कोई कारण नहीं होता है, पर ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन को फाइब्रॉइड होने के लिए रिस्पॉन्सिबल माना जाता है। उसकी वजह से प्रेगनेंसी के दरमियान फाइब्रॉइड की गांठ की साइज़ बढ़ जाती है और मेनोपॉज के बाद गांठ की साइज़ कम हो जाती है। फाइब्रॉइड होने के लिए जीनेटिक फैक्टर भी रिस्पॉन्सिबल है, जो कि आपकी माँ या बहन को फाइब्रॉइड की तकलीफ हो तो आपको होने की संभावना बढ़ जाती है। फाइब्रॉइड के सिम्टम्स उसके स्थान और साइज़ के अनुसार होते हैं, जैसे कि हेवी पीरियड्स, पीरियड लंबे टाइम तक चलना, पीरियड के दरमियान पेट में दर्द होना, बार-बार बाथरूम जाना और अगर फाइब्रॉइड के साथ प्रेगनेंसी हो तो अधूरे महीने पे डिलीवरी हो जाना। फाइब्रॉइड का निदान क्लिनिकल एग्जामिनेशन, सोनोग्राफी, लेप्रोस्कोपी या हिस्ट्रोस्कोपी से किया जा सकता है। फाइब्रॉइड की सारवार में अगर पेशेंट यंग है और फ्यूचर प्रेगनेंसी प्लान करना चाहती है तो हम फाइब्रॉइड की गांठ को लेप्रोस्कोपी या ओपन सर्जरी द्वारा रिमूव कर सकते हैं। अगर पेशेंट की उम्र ज़्यादा है और फाइब्रॉइड की साइज़ बड़ी है तो हम हिस्ट्रेक्टोमी की सारवार देते हैं। और अगर कोई पेशेंट सर्जरी के लिए विलिंग नहीं है तो हम यूट्राइन आर्टरी एम्बोलाइजेशन भी कर सकते हैं। जब लोग सुनते हैं कि उनके गर्भाशय में गांठ है तो वो डर जाते हैं, पर याद रखिए कि फाइब्रॉइड की गांठ वो कैंसर नहीं है, सो डरिए मत। हमारे यहाँ CIMS HOSPITAL में अत्याधुनिक लेप्रोस्कोपिक और हिस्ट्रोस्कोपिक सर्जरी की सुविधा उपलब्ध है और हमारे यहाँ हर तरह की गायनेक सर्जरीज और फर्टिलिटी प्रिजर्विंग सर्जरी की भी सुविधा है। Thank you.